Hi guys, this is Babeeta and welcome back to my channel the divine light of tarot. Guys, आज का जो वीडियो है उसका टॉपिक आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा कि हम किस टॉपिक को लेकर आज रीडिंग कर रहे हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि जहाँ पर लोगों की सोच ख़त्म होती है वहाँ पर आपकी सोच जो है वो स्टार्ट होती है। ये हम इस रीडिंग के थ्रू देखने वाले हैं। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। साथ साथ अगर आप Personal reading लेना चाहते हैं तो WhatsApp नंबर ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां से मुझे मैसेज कर सकते हैं। तो चलते हैं हमारी रीडिंग की ओर और, और देखते हैं कि जहाँ पर लोगों की सोच ख़त्म होती है वहाँ पर आपकी सोच स्टार्ट हो जाती है। इस रीडिंग के थ्रू आप क्या पता लगाएंगे अपनी लाइफ से रिलेटेड, ये हम इस रीडिंग के थ्रू देखने वाले हैं। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। तो चलते हैं रीडिंग की ओर और, और देखते हैं कि जहाँ पर लोगों की सोच ख़त्म होती है वहाँ पर आपकी सोच शुरू होती है। तो यहाँ पर जो कार्ड आ रहे हैं, सबसे पहले जो कार्ड आया है वो आया है ten of swords, four of coins, wheel of fortune, the tower, eight of wands, two of cups, six of wands, ace of swords, six of wands. चार कार्ड और हम लेंगे इस डेक से। Page of Swords, King of Wands, Six of Cups and Queen of Cups. Bottom of the deck जो आ रहा है वो आ रहा है पेज ऑफ पेंटिकल्स।
तो जहाँ पर लोगों की सोच ख़त्म होती है वहाँ पर आपकी सोच जो है वो स्टार्ट होती है। इस सेंटेंस का मतलब क्या है? इस सेंटेंस का मतलब ये है कि लोगों की सोच जहाँ पर बंद होती है ना, वहाँ पर आपकी सोच शुरू हो जाती है। कैसे हो जाती है ये हम इस रीडिंग के थ्रू देखेंगे। पोस्टपोनमेंट का कार्ड है, वी आर द वर्ल्ड का कार्ड है, टोटालिटी का कार्ड है, एडवेंचर का कार्ड है और ये है पार्टिसिपेशन का कार्ड और क्लींजिंग टू द पास्ट का कार्ड है। बॉटम ऑफ द डेक जो आ रहा है वो आ रहा है नथिंगनेस। लोग की सोच जहाँ ख़त्म होती है वहाँ पर आपकी सोच कैसे स्टार्ट होती है। लोग ये सोचते हैं कि वो बहुत इंटेलिजेंट है, बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट है, बट आप उससे ज़्यादा इंटेलिजेंट हो। जहाँ पर उनकी सोच ख़त्म होती है वहाँ से आपकी सोच स्टार्ट हो जाती है। मतलब आप हर एंगल से हर चीज़ को देख सकते हो, आप हर एंगल से हर चीज़ को एनालाइज कर सकते हो, जो आप लोग नहीं देख सकते, जो लोग नहीं समझ सकते वो आप समझ सकते हो चीज़ों को। ये हम इस रीडिंग के थ्रू देखने वाले हैं। देखिए टेन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है, साथ साथ फोर ऑफ कॉइन्स का कार्ड है। तो सबसे पहले तो मैं बात करूंगी राशि की, क्योंकि बहुत सारे लोग राशि का वेट करते हैं। तो यहाँ पर जो एनर्जी है, कप्स की भी एनर्जी है यहाँ पर ज़्यादा, और सोर्ड्स की भी एनर्जी है। मीन्स कर्क, वृश्चिक, मीन आपकी राशि हो सकती है, आपकी राशि मेष हो सकती है, आपकी राशि मिथुन, तुला और कुंभ हो सकती है। साथ साथ आपका मंगल बहुत स्ट्रांग हो सकता है, आपका जुपिटर बहुत स्ट्रांग हो सकता है। और मंगल जिनका स्ट्रांग होता है वो बहुत एक्टिव होते हैं, बहुत ज़्यादा गुस्से वाले भी होते हैं, बट, बट दिल के साफ लोग होते हैं। जुपिटर आपका स्ट्रांग हो सकता है, हो सकता है आपको बहुत ज्ञान हो हर चीज़ का और आप कुछ ना कुछ सीखते रहते हो जीवन में, जो है खाली नहीं बैठते हो, कुछ ना कुछ सीखने का आपको शौक है, कुछ ना कुछ ज्ञान अर्जित करने का आपको शौक है। नॉलेज का बहुत, नॉलेज ज्ञान को हासिल करने का किसी भी प्रकार की बहुत आपको जो है एक पैशन है।
तो यहाँ पर लोग ये सोचते हैं टेन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है, फोर ऑफ कॉइन्स का कार्ड है। लोग सोचते हैं कि वो आपको चीट करेंगे, वो आपको धोखा देंगे और आपको पता नहीं लगेगा, लेकिन आपको ये सब चीज़ें पहले ही पता लग जाती है। लोग आपके साथ क्या चाल चल रहे हैं, लोग आपके साथ पीठ पीछे में क्या बैक स्टेप आपको कर रहे हैं, किस तरीके से कर रहे हैं, ये सब आप कुछ समझते हो। और यहाँ पर मैं बता दूं, इस रीडिंग में जो भी व्यूअर्स इस रीडिंग को देख रहे हैं उनका थर्ड आई चक्रा बहुत स्ट्रॉन्ग है, हार्ट चक्रा बहुत स्ट्रॉन्ग है। आप दिल से भी सोचते हो और दिमाग से भी बराबर से सोचते हो। आपके अंदर दया भी कूट कूट के भरी है, माफ़ करने की क्षमता भी बहुत है, इंट्यूटिव पावर भी बहुत ज़्यादा है। आप बहुत काइंड हो, बहुत जल्दी दूसरों पे दया करने लगते हो। तो लेकिन इस दया का जो है लोग फ़ायदा उठाते हैं, इस दया का लोग जो है गलत यूज़ करते हैं। आपकी जो डेट ऑफ बर्थ का मंथ है वो अक्टूबर हो सकता है, अप्रैल हो सकता है, अगस्त हो सकता है, फरवरी हो सकता है, जनवरी हो सकता है, जून हो सकता है। ये आपकी डेट ऑफ बर्थ के मंथ हो सकते हैं। तो लोग सोचते हैं कि वो आपको पीछे से चीट करेंगे और आपको समझ में नहीं आएगा, वो पीछे से आपको वार करेंगे, आप समझ नहीं पाओगे, लेकिन आप सब कुछ समझ रहे हो। जहाँ पर मैंने बोला ना कि जहाँ पर उनकी सोच ख़त्म हो रही है वहाँ पर आपकी सोच शुरू हो रही है। आप इतने इंटेलिजेंट हो, बहुत ब्रिलियंट हो। फोर ऑफ कॉइन्स का कार्ड है। लोग ये सोचते हैं कि वो अपने मन की भावनाएं नहीं बताएंगे तो आपको पता नहीं लगेगा, लोगों का इंटेंशन आपको पता नहीं लगेगा, लोग आपके बारे में क्या सोच रहे हैं, क्या धारणा रख रहे हैं, क्या विचार रखते हैं, क्या आपके लिए सोचते हैं, क्या महसूस करते हैं, ये सब चीज़ें आपको पता है, लेकिन आप उनको बताते नहीं हो, आप सब समझ जाते हो। लोग किस स्वार्थ से आपसे मिल रहे हैं, किस स्वार्थ के साथ आपसे घनिष्ठता बढ़ा रहे हैं, ये सब कुछ आपको पता है। टॉवर का कार्ड है, वो आपकी लाइफ में मेजर चेंजेस लाने चा, लाना चाहते हैं। टॉवर का कार्ड है, आपको जो है सब कुछ पता लग जाता है। लोग आपके लिए पीठ पीछे क्या गॉसिप कर रहे हैं, क्या आपके लिए बोल रहे हैं, आपको बहुत जल्दी समझ में आता है। किसी की बॉडी लैंग्वेज से, किसी के बात करने के तरीके से, किसी की वॉइस से आप समझ जाते हो कि इसका इंटेंशन क्या है आपको लेकर। एट ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है।
टू ऑफ कप्स का कार्ड है। जो लोग आपके लिए बहुत अच्छी भावना रखते हैं, जो लोग आपके लिए बहुत पॉजिटिव एटीट्यूड रखते हैं, उनकी भावनाओं को भी आप समझ जाते हो बहुत जल्दी कि कौन आपके साथ लॉयल है, कौन आपके साथ डिसलॉयल है, कौन आपके साथ ईमानदारी कर रहा है, कौन आपके साथ ऑनेस्टी रख रहा है। इन सब बातों का ज्ञान है आपको। आपके अंदर वो क्षमता है, आप अपनी बात रखना चाहते हो, आप अपनी बात रखने का दम रखते हो। किस तरह से अपनी बात को रखना है, किस तरह से किसी से बात करनी है, किस तरह से चीज़ों को क्लैरिफाई करना आपको बहुत अच्छे से आता है। इसीलिए ये हो सकता है आप जहाँ पर भी वर्क करते हो, जहाँ पर भी आपका करियर हो, वहाँ पर बहुत नेम फेम आपका हो, या कोई लीडिंग पोजीशन हो सकती है आपकी, या बड़ी कोई पोजीशन पर आप हो सकते हो, किसी डेस्टिनेशन पर हो सकते हो, सॉरी डेजिग्नेशन पर हो सकते हो, किसी बड़ी पोस्ट पर हो सकते हो, हेड की पोस्ट हो सकती है आपकी, सीईओ की हो सकती है। लोग किस मकसद से आपको स्पाई कर रहे हैं, स्टॉक कर रहे हैं, ये भी आप बहुत अच्छे से समझते हो। उनका पर्पस क्या है आपके साथ जुड़े होना, जुड़े होने का, आपके साथ जुड़े होने का पर्पस क्या है लोगों का, क्यों लोग आपके ऊपर इतना स्टॉक कर रहे हैं, स्पाई कर रहे हैं, ये सब आपको पता है। कौन आपके ऊपर लस्टफुल एनर्जी रख रहा है या नज़र रख रहा है या क्या कैसा आप पर निगाह रख रहा है, ये आप बहुत अच्छे से समझते हैं या समझती हैं। सिक्स ऑफ कप्स का कार्ड है। लोग आपसे क्यों रिकन्सिलेशन करना चाहते हैं, क्यों पैचअप करना चाहते हैं, ये भी आपको बहुत अच्छे से पता है। क्वीन ऑफ कप्स का कार्ड है। कौन आपके साथ बहुत ऑब्सेसिव है, बहुत कुछ पता है आपको, लेकिन आप बोलते नहीं हो। आपके मन में सब चल रहा है, सब आप देख रहे हो, सारी चीज़ें आप देख रहे हो, सब चीज़ों को एनालाइज कर रहे हो, आप बोल नहीं रहे, लेकिन आपको सब चीज़ों का ज्ञात है। कौन आपके लिए टशन पाल के बैठा है पास के किसी इशू को लेकर, ये भी आपको बहुत अच्छे से पता है। कौन आपके साथ एक पॉजिटिव एटीट्यूड रखता है, कौन आपके साथ दिल से जुड़ा है, ये भी आपको बहुत अच्छे से पता है। कौन किस मकसद से आपके हर काम में योगदान दे रहा है, आपको हेल्प कर रहा है, सपोर्ट कर रहा है, ये सब कुछ आपको पता है।
तो यहाँ पर कहने का तात्पर्य ये है कि आप लोगों के इंटेंशन को बहुत अच्छे से समझते हो, आप लोगों के भाव को बहुत अच्छे से समझते हो, क्योंकि आपका हार्ट चक्रा बैलेंस एक्टिवेट है, आपका थर्ड आई चक्रा एक्टिवेट है, आपके चक्रास एक्टिवेट हैं। और जिसके चक्रास एक्टिवेट होते हैं, जो बहुत स्पिरिचुअल होता है या ये कह सकते हैं जो बहुत साफ दिल का होता है, ट्रांसपेरेंसी जो रखता है, मन में किसी के लिए बैर भावना नहीं रखता, निष्कटप निष्कपट भाव से जो भी कार्य करता है, स्वार्थ की जिसके अंदर भावना नहीं होती, जिसके अंदर कोई छल कपट नहीं होता, वो इंसान जो है ना वो बहुत, ये कहूँगी कि बहुत प्योर सोल होते हैं। जो कहना है स्ट्रेट फॉरवर्ड आप बोल देते हो, है ना, आप मन में कुछ नहीं रखते, मन आपका साफ है, इसलिए आपको वो चीज़ें जो हैं, आप बहुत प्योर सोल हो, इस कारण से आपको चीज़ें लोगों की समझ में आती है, आप लोगों की वाइब्रेशन समझ लेते हो, आप लोगों की फ्रीक्वेंसी समझ लेते हो, किस एनर्जी में कौन इंसान है अभी, या किस एनर्जी में या किस इंटेंशन से आपसे बात कर रहा है या बोल रहा है आपको कुछ भी, ये सब आपको पता है। इसी कारण से कई बार आप जो है बहुत सारे कार्य जो है वो पोस्टपोन कर देते हो, क्योंकि आपको लोगों का इंटेंशन पता लग जाता है कि लोग आगे जाकर आपके साथ क्या करने वाले हैं, लोग आपके साथ क्या छल कपट करेंगे या क्या चालाकियां चलेंगे, ये आपको बहुत अच्छे से पता है। इस कारण से जो है उनकी जो सोच खत्म होती है वहाँ पर आपकी स्टार्ट हो जाती है, क्योंकि you are the most intelligent persons या पीपल, आप बहुत इंटेलिजेंट लोग हो। Intelligent in the sense intuitive power बहुत हाई है, किसी के साथ आप गलत नहीं करते ना आप सहन करना पसंद करते हो, गलत बात नहीं बोलते आप, किसी को कष्ट पहुंचाने की कोशिश नहीं करते या किसी को तकलीफ देने की कोशिश नहीं करते। आप बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड हो। आपको गुस्सा आता है आप तुरंत बोल देते हो, आपके मन में जो बात होती है वो आप तुरंत बोल देते हो।
यहाँ पर 50% लोगों के लिए बोलूँगी कि बहुत ट्रांसपेरेंसी है आपके अंदर, कुछ लोग समझते हैं लेकिन बोलते नहीं हैं। 50% लोग जो हैं यहाँ पर ऐसे हैं जो कि बहुत प्योर सोल हैं, और जो प्योर सोल होते हैं ना उनको बहुत जल्दी चीज़ें समझ में आती हैं, हर चीज़ समझ जाता है वो इंसान, क्योंकि उनके अंदर वो शक्ति है उस ऊर्जा को महसूस करने की, उस वाइब्रेशन को महसूस करने की कि कौन किस दृष्टि से उनको देख रहा है, कौन किस दृष्टि से बात कर रहा है, किस तरह से वो क्या बोल रहा है, सब आपको पता लग जाता है। इसी कारण से जो है Aapki Soch वहाँ से शुरू होती है जहाँ पर लोगों की ख़त्म होती है सोच। तो ये थी रीडिंग। I hope ये रीडिंग आपको पसंद आई हो। पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो को लाइक ज़रूर करें और शेयर ज़रूर करें, कमेंट ज़रूर करें। साथ साथ मैं आपको बता दूं कि मेरा एस्ट्रोडाइज कम्युनिटी टैब में मैंने एक जो है ऐड, अ, पोस्ट किया है, एस्ट्रोडाइज रीडिंग वर्कशॉप। ये जो वर्कशॉप है ये एक हफ्ते का वर्कशॉप है और बहुत एक्यूरेट रीडिंग देता है। अगर आप अपने लिए 4-6 महीने 8 महीने का कुछ भी प्रिडिक्शन निकालना चाहते हो तो ये जो एस्ट्रोडाइज ऐप है, सॉरी ऐप बोल रही हूँ, वर्कशॉप है, जो एस्ट्रोडाइज है वो आपको बिल्कुल एक्यूरेट प्रिडिक्शन देते हैं, जैसे कि टैरो देते हैं। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं सीखने में, 1 वीक का कोर्स है और एनर्जी एक्सचेंज बहुत नॉर्मल है, 2100 रुपये। सर्टिफाइड कोर्स है, आपको सर्टिफिकेट प्रोवाइड किया जाएगा। अगर आप सीखना चाहते हैं तो आप मुझे WhatsApp नंबर जो कि मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप वहाँ से मुझे मैसेज कर सकते हैं if you are interested to join this workshop. तो ये जो एस्ट्रोडाइज है ये एस्ट्रोलॉजी से कनेक्टेड है और इनकी जो रीडिंग है वो बहुत एक्यूरेट आती है, इसलिए ये जो वर्कशॉप है मैं लेकर आ रही हूँ 21 जनवरी से। अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप मुझे पर्सनली मैसेज कर सकते हैं। Thank you so much for watching my video. हर हर महादेव, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, ओम साई राम, जय माता दी, राधे राधे।